हेलो एवरीवन, आज है 5 दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं JP Associates के बारे में, जयप्रकाश एसोसिएट। और शेयर अगर हम बात करें तो आज 6% की तेज़ी पर है, बेहतरीन तेज़ी है। 18 पे ये ट्रेड कर रहा है और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो 11% की तेज़ी, हालांकि इससे पहले भी ये 20 रुपये से ऊपर गया था, बाद में करेक्शन बना और अब जाके तेज़ी आई है। अगर आप ग्राफ को ऑब्जर्व करो ना तो एक दिन की तेज़ी ना पहले भी थी, 17 से 19 पे गया था ये, बाद में गिरावट ही आई, इस बार भी 17 से 18 पर आया ज़रूर है। तो देखते हैं कि क्या होता है। हालांकि इसके साथ साथ जेपी पावर में भी आज बड़ी रफ्तार देखने को मिली। देखिए वीडियो में बात करेंगे, खास अगर JP Associates को लेकर ही बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शेयर देखा जाए तो एक रफ्तार पकड़ता है, गिरावट दिखाता है, लेकिन पिछले एक साल का ग्राफ देखो तो 71% की तेज़ी है। और जो तेज़ी आई है वो पिछले 3 महीनों में ही आई है। अगर आप ग्राफ देखो तो भैया 22 अगस्त को ये 8 रुपये का शेयर था, 20 पे चला गया, करेक्शन बना। इससे पहले भी अगर देखो, अगर देखो तो बड़ी तेज़ी के बाद कंसोलिडेट करा था, नीचे भी गया था, दोबारा तेज़ी आई, अब कंसोलिडेट करेगा और डेफिनेटली थोड़ी बहुत और करेक्शन फ्यूचर में भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। और देखो तेज़ी की जो सबसे बड़ी वजह है वो है वॉल्यूम्स। 4 करोड़ से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में आज यहाँ पर शेयर ट्रेड होते नजर आए। और देखिए जेपी पावर की बात कर लो, JP Associates की बात कर लो, रिलायंस पावर की भी बात करो आप यहाँ पर, तो भाई साहब वॉल्यूम्स का यहाँ पर बहुत बड़ा गेम चल रहा है ऑपरेटर्स की तरफ से। कंपनी को लेकर अगर देखें तो भैया फंडामेंटली कंपनी उतनी स्ट्रांग नहीं है। According to money control user 50% लोग कह रहे खरीदारी करो, 17% लोग कह रहे बेचो, 33% लोग कह रहे होल्ड करो। मैं इस 50% के साथ सहमत तो नहीं हूँ। और जहाँ तक बात करी जाए इनके नंबर्स की, तो भाई साहब रेवेन्यू में लगातार डिक्लाइन है। प्रॉफिट देखोगे तो प्रॉफिट है ही नहीं। पिछले 5 साल से लगातार कंपनी लॉस में है और लॉस कम भी नहीं हो रहा है। ठीक है, बीच में खबर आई थी कि भैया इन्होंने आईसीआईसीआई बैंक का जो लोन था, ठीक है, उसको चुकाने के लिए यहाँ पर 18.9 करोड़ शेयर्स इनको दिए, मतलब ट्रांसफ़र करे थे। लोन चुकाने के लिए नहीं, रिड्यूस, मतलब अभी भी पूरा लोन चुकता नहीं हुआ, रिड्यूस, डेट को रिड्यूस करने के लिए इतना शेयर्स इनको ट्रांसफ़र करना पड़ा वहाँ पर। और आगे अभी अगर हम बात करें तो डेट और भी ज़्यादा है, तकरीबन 29,000 करोड़ के आसपास का डेट है इनके ऊपर। बीच में खबर भी आई थी कि भाई साहब इन्होंने जो इंस्टॉलमेंट है वो नहीं चुकाई है, जो डिफ़ॉल्ट करा है लोन में, लेकिन फिर भी शेयर में तेज़ी थी। और तब भी मैंने वीडियो बनाकर कहा था कि भाई साहब ये तेज़ी क्यों है मैं नहीं जानता हूँ।
ये तेज़ी क्यों है ये मैं, ये मैं नहीं जानता हूँ। शायद हो सकता है कि जो रिपोर्ट्स आ रही है कि भैया आने वाले टाइम में कंपनी जो है वो तकरीबन दस आने वाले दो सालों में दस हज़ार करोड़ तक अपना कर्जा कम कर देगी, ये कई सारी चीज़ें हैं, ठीक है। उसे लिए रिस्ट्रक्चरिंग को लेकर भी जो लेंडर्स है उनके साथ बातचीत वगैरह करी जा रही है, ठीक है। तो देखते हैं कि चीज़ें सॉर्ट शॉर्ट आउट होती है कि नहीं। लेकिन यहाँ पर अगर बात करिए इनके वैल्यूएशन की तो वो नेगेटिव में है। फाइनेंशियल देखोगे तो उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, नहीं है स्ट्रॉन्ग। रेवेन्यू में देखा जाए तो भाई साहब कोई उतना बड़ा ग्रोथ नहीं आया है। अब देखो 2022 मार्च में और दिसंबर 2021 में 1900 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे, आज भी उतने ही हैं। प्रॉफिट पहले भी नहीं था, आज भी नहीं है। यहाँ पर लॉस ही है, लॉस ही है। तो ऐसा क्या चेंज हो गया कि आज से तीन महीने पहले आठ रुपये पर ट्रेड करने वाला बीस पे आ गया? ऐसा क्या हुआ फंडामेंटली चेंज? तो वो नहीं हुआ है, बस खबरें की वजह से भाई, कुछ न्यूज़ के चलते, कुछ ऑपरेटर के गेम के चलते ये सारी चीज़ें हो रही है। होल्डिंग को लेकर अगर बात करें, शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास thirty seven point seventy percent की होल्डिंग है और प्रमोटर की seven point seventy one percent की होल्डिंग गिरवी भी है। म्यूचुअल फंड के पास zero point zero seven percent की होल्डिंग है, दो परसेंट की होल्डिंग डोमेस्टिक के पास है। एफ आईज zero point ninety percent का स्टेक लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 59.33%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 31.41% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, अदर पार्टीज 27.92% की होल्डिंग के साथ है। और इस अदर पार्टीज में ही कई सारे ऑपरेटर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो याद रखिए यहाँ पर गेम तो भैया बड़ा हो रहा है, सिर्फ जय प्रकाश एसोसिएट में ही नहीं, जेपी पावर में भी, रिलायंस पावर में भी। ऑपरेटर भैया ऊपर लेके जा रहे हैं इसको, बाद में नीचे भी छोड़ेंगे। अभी देखो बाज़ार अच्छे मूड में है, ठीक है, बाज़ार काफ़ी अच्छे मूड में है दो दिनों से, कल और आज भैया बाज़ार ने धमाका किया है, शानदार तेज़ी है। तो यहाँ पर भी तेज़ी देखने को मिल रही है। और कई बार ऑपरेटर जो होते हैं वो छोटे सेक जो छोटे शेयर्स होते हैं उसको बहुत हैवीली ऑपरेट करते हैं। और यहाँ पर JP Associates को लेकर कोई ऐसी स्ट्रॉन्ग अपडेट नहीं आई है जिससे शेयर आठ रुपये से लेकर बीस पे चला जाए, बल्कि बीच में नेगेटिव खबर ही आई थी कि भैया डेट जो था, जो लोन जो वो चुका नहीं पाए ये लोग, ठीक है, वो नेगेटिव खबर ही थी, लेकिन पता नहीं क्यों ये भाग गया। बाद में आईसीआईसीआई बैंक का जो कर्जा है उसको चुका नहीं पा रहे हैं, तो भैया शेयर ट्रांसफ़र करने पड़े इनको, ठीक है, शेयर ट्रांसफ़र करने पड़े। और इसको भी पॉजिटिव एंगल में I don't know कि क्यों लिया जा रहा है। तो यहाँ पर देखो मैं एक ही चीज़ कहूँगा इस कंपनी को लेकर कि देखो कंपनी दिक्कत में, देखो अपने असेट्स, अगर आप ये कह रहे हो अपने असेट्स बेच के कर्जा चुका रही है, तो भैया वो असेट्स भी इनके लिए तो असेट्स थे ना पहले, अब तो वो भी नहीं रहे ना, उसको बेच के चुका अगर कर्जा चुका भी रही है तो भी वो असेट्स भी तो इनके असेट्स थे पहले।
तो यहाँ पर देखो दिक्कत तो है, ठीक है, और जो तेज़ी आ रही है मैं बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करता हूँ इसके ऊपर, क्योंकि इस तरीके की तेज़ी इससे पहले भी बनी थी, फिर लंबे समय का कंसोलिडेशन फेज आया, वो भी बहुत बड़ी गिरावट के साथ। तो इस बार भी बहुत बड़ी तेज़ी आई है, देखते हैं कि वापस से गिरावट यहाँ पर आ भी पाती है कि नहीं और फेज़ किस तरीके का रहता है। ओवरऑल जयप्रकाश एसोसिएट हो या जयप्रकाश पावर हो, दोनों ही कंपनी को लेकर मेरा एक ही स्टेटमेंट रहेगा कि जब तक फंडामेंटली चीज़ें क्लियर नहीं हो जाती, जब तक फंडामेंटली इस कंपनी में इंप्रूवमेंट नहीं आ जाता है, तब तक वेट एंड वॉच, दूर बैठो, तमाशा देखो। देखो अफसोस करने की ज़रूरत नहीं कि भाई आठ रुपये का शेयर बीस पे चला गया, मैं मेरा पास मौका नहीं रहा, ठीक है। एक चीज़ याद रखो, यहाँ पर जो रिटेल इन्वेस्टर होते हैं, पैसा प्रोटेक्ट होना ज़रूरी है, और इसका मतलब यह है कि भाई साहब अच्छी कंपनियों में निवेश करो, ठीक है। जहाँ पर दिक्कतें हैं, जहाँ पर ऑपरेटर ड्रिवन बहुत सारी एक्टिविटी हो रही है, वहाँ पर पड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरा मानना है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो चैनल। अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और जयप्रकाश एसोसिएट लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको पता हो कि भैया शेयर में तेज़ी क्यों आ रही है तो वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा। Thank you.